तो आप सबका प्यतसे सौगत है हमारे यूटूब चैनल टेकनिकल फ्रेंड आरके में तो दोस्तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ आप अपने यूटूब चैनल का यूरेल कैसे कॉपी कर सकते हैं यूटूब चैनल का लिंक जो होता है वो आप कैसे कॉपी कर सकते हूँ तो दोस्तो थोड़ सा स्टेप बाइ स्टेप मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो आप ध्यान से इस वीडियो को देख लेना ओके तो सबसे पहले तो अपने क्रोम ब्राउजर में जाना है क्रोम ब्राउजर में गूगल ओपन होने के बाद आपर दोस्तो यहां पर आपको सर्च करना है आपके यूटूब को यूटूब सर्च करना होता यहां पर ठीक है तो मैं यूटूब open कर लेता हूँ यहां से तो यहां से दोस्तो यूटूब चैनल यहां पर open हो जाता है तो दोस्तो यह पूरी process mobile पर ही हो रही है मैंने सिर्फ rotation अपना screen का किया हुआ है rotation तो यहां से आपको desktop site apply करना है desktop यहां से हमने apply कर दिया उसके बाद दोस्तों यहाँ पर custom channel का आपको option मिलता है ठीक है थोड़ सा नीचे आएंगे तो custom channel के यहाँ पर आपको option मिल जाता है उस पर एक बार click करना होता है उसके बाद दोस्तों आपकी YouTube के advance setting यहाँ पर open हो जाती है तो दोस्तों YouTube की पुरे advance setting में आप कोई भी setting यहाँ पर जो भी important setting है वो links करने हैं आपको कोई add तो यहाँ से करना पड़ेगा तो यहाँ पर आपकी YouTube की advance setting open हो जाती है तो दोस्तों जैसे YouTube की advance setting open यहाँ पर हो गई है तो आपको left side में यहाँ पर options मिल रहे हैं थीक है कुश्टुम का अप्शन पर एकब क्लिक करदिया, उसके बाद मैं दूस्ट तीन आपको ओर दिकाई दे रहे, तो तो तीन आपको बैसिक इनफोर्मेशन के उपर एकब लिक करना है, बैसिक इसके में के ओपर एक बार खिलिक करोगे, तो आपका इन बात बता दो तो थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहां पर आपको channel URL का option मिल रहा है ठीक है channel URL का option मिल रहा है तो यहां पर आपको इस URL को यहां से copy कर लेना है ठीक है तो देख सकते हैं लिंक copy हो चुका है keyboard पर तो यहां पर दोस्तों यहां से link आपने copy कर कर लेना है आपको जहां यूच करने इस link को यह वहां पर आप इस्तमाल कर सकते हो उसके पाद दोस्तों यहां पर custom URL का भी channel मिल रहा है तो आपको यह create करना पड़ता है तो आपको create कर लेना होगे तो देख सकते हैं दोस्तों इस प्रकार से आप अपने YouTube channel का URL copy कर सकते हो तो